नमस्कार दोस्तों मैं है तोड़ों दोस्तों मनुमोरते इस वीडियो वेचे आपको कंप्यूटर नो शुरूत लेके शुरूत नोहीं स्टार्ट करेंगे ते हर एक्जैम बेच जो भी पंजाबी चाहँन बड़ा एक्जैम है हर एक्जैम बेच यह काफी इंपोर्टन एड पैनिफिशल वीडियो रेंड वाले कंप्यूटर दे रिगारिंग ताम और के फटा फट वीडियो नो लाइक चैनल नो सब्सक्राइब कर लो ताकि इस दा नेक्ट पाड़ भी तो नो इजीली प्रवाइड होसके एंड एकगल होर जी एसस भी क्लरक दे रिगारिंग थे अब पनो पता होना चाहिदा कि नो फुलिए और फॉल्रम केया था कंटीटर देश्परेंगेशनल रिचmen कर लो अपने लेंग्विज विच जिनने भी नोट्स बना होंगे उन नहीं तो रिवा से डवल त्यारी होंदी रहेगी तेक कॉमन जा क्वाशन है एक्जाम बेच काफी बार पुछा रहां दा फादर ओफ कंप्यूटर है चार्ल्स बेवस चार्ल्स बेवन ने सब तो पहला कंप्य ओहु दस नंबर आपका किच्छों कावर कारने ने मेरे गोलों जस्त फोटी फोर पेज तुसी पीडिया फाइल बाय कर सागते हों जिस बिच आल कंप्यूटर दे इंप्पोर्टन्ट क्वेश्चन कावर केत्ते हुए ने ओहु पीडिया फाइल भी तुसी एक वरी रीड क परके मिना लगाल करके फिर तुसी इंपोर्टन्ट क्वेश्चन है दे पीडिया फाइल नूँ बाय कर सागते हों काफी केंडिडेट्स ने ओड़ेडी ही पीडिया फाइल बाय कर लिया जै तुसी भी अपने इग्जैम दिते रहे नूँ प्रफेक्ट बनावन चानने हो तुसी देख सागते हो ता सबतो पहला कंप्यूटर जैड़ा जैड़ा जैडिबी कंप्यूटर यूज किते जैंदे सी उना नूँ फर्स्ट जैनरेशन दे कंप्यूटर दी कैटिकरी विच रख जैंदा है इस नुटे वीच वैक्यूं क्यूव उजंदा सी होने अपतां सी यूज deeper सब्सक्endre चानने कंप्यूटर विच कंप्यूटर वीच क्योंडा सी वैक्यूम क्यूव उजंदासी ऐस ils एश compatible which input टे आउटपट डिवाईज लिए पंच्चकार पेपर टेप ते मैगनेट टेप यूज होंदे सी एक्जैम्बी तोड़े तो क्वेश्चन इस तरह पुछा जावेगा कि फर्स्ट जनरेशन दे कंप्यूटरां विच आउटपुट डिवाइज ली की बरते जान दे सी तब पंचकार्ड पेपर टेप या मैगनेट टेप जनरेशन दे कंप्यूटर दा सी इस तो इलावा दोसो मेन मेन पॉइंट जड़े एक्जैम बेच पुछे जान दे वही मैं इस वीडियो बिच कवर किते हुए इस तो बार एक्जैम बेच कुछ भी तोड़े तो पुछा नहीं जावेगा तो इस तो बाद क्वेश्चन इस बिच टाइप कर सकते सी आम जेड़ा आम मनुख हुंदा उस वास्ते यूज करना काफी डिफिकल्ट सी है कम्प्यूटर ता अगर कि मिशिन नी पासा दी स्पैसल ग्यान होना चाहिए था सि फिर यह ना कम्टर यूज कर सकते सी तो इस वीच बैच ओप्रेटिंग सिस्टम हुंदा सी एक्जैम बिच बांदा क्वश्चन की बैच ओप्रेटिंग सिस्टम केड़ी जनरेशन दे कंप्यूटर विच सी ता फर्स्ट जनरेशन दे कंप्यूटर विच बैच ओप्रेटिंग सिस्टम यूज हुंदा सी तो कहीं वारी एक्जैम बिच फर्स्ट जनरेशन यानि नाम भी पुछ ले जाने ने ता सब्सक्राइब सूर सीड़ा एडिवैक एनिवैक ते यूनिवैक ते आई बीम साथ सो एक चार को दोस्तों हुन जीमें जीमें कंप्योटर विच कम किता गया कंप्योटरां मिच सोध के ती इसे था सैक्डि जेने चनरेशन दा कंप्योटर थी वारी आ जाना इयाँ इसे जेनरेशन दा पीरट का दोब्स न सी 1902 जात लेके 1904 तक जड़ी भी कंप्योटर यूज को देने ऊ पुछ आपने जनरेशन दी कैटिगरी विच रख देया थे साइड जनरेशन दा कंप्यूटर तो से देख सकता हो चुक्क यह ते खर्चा विजदा कट हो गया सी नॉर्मल इंसान भी फिलाल फिप्टी प्रसेंट नॉर्मल इंसान चरहून लग जैसी नहों ते एन्ना कंप्य आपप्यूटर मेंबरी नामक पाशा चाया सी थूड़े चलाने हर कोई इंसान मतल्ल्य 20% जो फोड कार साकता था कंप्यूटर नों चला सकते हैं तो इस जनरेशन वीच आपनों इंट्रोडूस करवाया मल्टी प्रोग्रामिंग ओप्रेटिंग सिस्टम नाल जिस्ट रूपा सोंग भी सुन सकते हैं ना जिमें होन कम्प्यूटर आपा सोंग भी सुन लेने या ते वीडियो भी देख लेने आते होर काम भी कर लेन मल्टी कम कर लिए ना पा उस तरह दा सिस्टम में ना ने ओढ़ेडि सेक्टी जनरेशन विच क्रिएट कर दी ता सी एक्जाम बीटी पुछा जान दा है कि सेक्टी जनरेशन दी कंप्यूटर आंदे उदा रहना दो आई वेम सोनासु भी सीडिये सोनासु चार ते कर दे है तर तर द्रेशन दा थी इमेज विचे देख सक्ड दे कंप्यूटर स्थे मेज विच देख सकड दर व तुर्द धर म्युतर ने क्व territory is research जिरी इस बंद़ निश्ञार चबी खेंफित थी जनरेशन कंप्यूटर सब्ल सहां कर बूशिन bên 2000 दा की सी no अगर के इन्हां तो जमें हुः नीसो बहत रहते में लिख्या होया तुस्य उन्ना तरवी लिख सेको दें उन्नीसो तरवी लिख सेको दें मतलों थोड़ दफरेंस हो वे बत तरशा मेनली है नहीं ने बीचकार धाही टाम है 3rd generation है वे दों कंप्योटर हुट्स हुण इंटिग्रेटेड़ चिप यूज होने लगी से ऐसे सी पीउ ता आई सी आगे सी कंप्यूटर विच फिट करता ओविया साइज कंप्यूटर दा छोटा हो जावेगा जो दूसी इमेज विच देख सेको दियो तेक्साम बिच काफी बार एक क्वेश्चन बन चुक क्या है ता इस तो है बाऻिए अन्य कंप्यूट्र विच्च अप्おाइस जदो लही मूत्च कंप्यूट्र आई थाडट जनरेशन दे कंप्यूत्र आए एपHow आको की संप्रेट वरा इस तो इलावा काफ़ी हायर लैंगवेज हुन यूज हो न लगे सी न इडो थार्ड जनरेशन दे कम्प्यूटर ना विछ न वीच फोर्टन टू नामक लैंगवेज यूज नामक यही लैंगवेज न कम्प्यूटर न वीच यूज हों दी सी इक्जैम बीच बाहन देनी ही क कंप्यूटर वारे पुछा जान दा इस तो लाबा हानीवेल पीडीपी बारे वी काफी बार पुछा जान दा थे इस तो बाद आपा गाल कार लेने आप फोर्थ जनरेशन दे कंप्यूटर दी साइजी होर चोटा हो गया साइजी होर शोटा यह थे कार दिता गया तुछी देख से आखो दें यह ज़िए कंप्यूटर आपा यूज कर दे से उनी इस बत तरतो लेगे उनी सो नब्य दा आपन कोड़ों टाइम पीरेड सी एन्ना विचकार यूज होई नेड़े कंप्यूटर उन्हानों फोर्थ जनरेशन दी कैटिगरी विच रख्या गया एन्ना कंप्यूटरां विच बैरी लार्ज स्केल इंटिग्रेटर चिप यानि VLSI यूज होना लगी सी सीपी आई सीपी यू ौफा यूज होने लेकोड़ी चैनरेशन दे फफोर्थ जनरेशन दे कंप्यूटर ने एक्जाम बीच बन दा कश्यन है थी मैक्रो कंप्यूटर केडि जनरेशन दी देन है ता फोर्थ जनरेशन दी देन है यादर रक्यों ते इस बिच आपनू टाइमिंग शेरिंग तो ओल्रेड आपा यूज कर देशी रियल टाइम भी ओल्रेडी थरद देशन नड़ा पा यूज करना लगे जी ते अपनु नेटवर्क दी नमीक होज प्राप्त होई ते नेटवर्क यूज करना लगे इस तो इलावा डिस्ट्रिबूटिंग ओपरेटिंग सिस्टम धी थीम भी आपनु समझे आउन लगे कि इस तरह अंदर भी कुछ नेटवर्क हो सकता है तो एनना कंप्यूटर हां विच्छ हायर लैंगवेज यूज होन दी छी सी प्लस ची सी प्लस प्लस दे डी एबी असी टाइप दी लैं कंप्यूटर एक्जाम बीच पुछ जन देने कि फोर्थ जनरेशन एनना विच्छो केड़ा कंप्यूटर है फोर्थ जनरेशन अले लेटर है तक रिवन क्रे एक्स एंपी टे पीडियाफ 11 काफी फेमस कंप्यूटर सी फोर्थ जनरेशन दे है इस तो बाद आजानगे या फ्फ जनरेशन दे कंप्यूटर निबालें फिफ स जनरेशन दे कंप्यूटर झेड़ा आ यज जन लेसें कर देना इह इनन दे गाल कर दी तहा के जब इंड मतलब बहुत ही जादा लार्ज स्केल बिच यूलसाई ता मतलब एक्जाम बीच पुछे रहें दो फुल फोर्म भी पुच्छा जांदा है अल्टरा लाज स्केल इंटीग्रेटर इस दा फुल फोर्म है यहें वी एलसाई नूं इंक्रीज कर दिता गया मतलब इस वर्दिन हाई कर दिता गया फिर अपां यूज कर लगे यूलसाई तो अपा एक नमी टेक्नोलोजी नाल इंट्रीडूस होए फिट जनरेशन दी जित्वे अपा मैक्रो प्रसेसर चिप इस्तो बाद जनरेशन नहीं हों दी इस्तो बाद मैक्रो प्रसेसर दे जिडे चेंजिंग हों दिया मतलब अप्ग्रेड यूज हो रहा मतलब मैक्रो प्रसेसर अप्ग्रेड हो गया था थोड़ा बधिया कॉल्टी अपनू कम्प्यूटर विच देखनानों मिल जूगे ओकी तोसर इस्तो लागा अथिया अपनू आर्टिफिशल इंटाइलिजन्स डिडि रोबर्ट विच अपनू टेक्नीक देखनानों मिल देखनान मिल देन्या ओहो अपनू फिफ्ट देनेशन दे कम्प्यूटर नहीं इस टेक्नोलोजी नाल इंट्रोडूस कराया